दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान की, जिसका साइज़ है तेरह बाई पच्चीस फीट। अब जैसा कि स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे और थंबनेल भी देखा होगा। हालाँकि मैंने पहले भी एक बारह बाई पच्चीस का क्रिएट किया था मकान, बट अभी एक रिक्वायरमेंट थी सब्सक्राइबर, तो उन्होंने बोला सर मुझे तेरह बाई पच्चीस का house plan चाहिए, तो उन्हीं के कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन कर रहा हूँ। यहाँ पर आपको जगह तो फिलहाल बहुत ही कम, आपको पता तेरह पच्चीस काफ़ी कम जगह होते हैं, इतने बड़े रूम्स होते हैं, उसी में पूरा डिज़ाइन मैंने करके दिया है। तो इसी मॉडल का ग्राउंड फ्लोर फर्स्ट और सेकेंड मैंने जो डिस्कस किया बनाया उसको डिस्कस करेंगे। तो चलो सबसे पहले उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जरूर सब्सक्राइब करें, साथ साथ बेल आइकन प्रेस करें, इससे आने वाले सभी वीडियो देख सकें। और यदि आप हमारी पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं तो हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, व्हाट्सअप नंबर है, आप मुझे कॉन्टैक्ट करें, आपसे बात की जाएगी, आपका जो भी रिक्वायर्ड मॉडल होगा वो क्रिएट किया जाएगा और आपके अकॉर्डिंग टू डी और थ्री डी मैप क्रिएट किया जाएगा। तो आप हमारी पेड सर्विस का भी यूज़ कर सकते हैं। तो आज का जो मॉडल है मैं इसे जूम करके आपको दिखा देता हूँ। पहले ही आप रेलिंग वगैरह जूम करके देख पा रहे होंगे, ये देखिएगा रेलिंग का रियलिस्टिक व्यू है, आप ये देख पा रहे होंगे, ये डोर है, ये विंडो है और ये इसका ऊपर वाली रेलिंग है। तो अगर सबसे पहले हम ग्राउंड फ्लोर पर आपको ले चलते हैं तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है। तो यहाँ पर ये ट्री वगैरह आप देख पा रहे होंगे, तो ये ग्राउंड फ्लोर है, सामने से आपका रोड होगा, ये स्लोप है जहाँ से आप चढ़ेंगे, ये मेन डोर और ये विंडो। जैसे आप इंटर करते हैं तो सबसे पहले आपको मिल जाती हैं स्टेयर्स, जो कि आप अंदर से बाहर से अंदर की ओर जाएंगे। उसी के नीचे लेटरिन और बाथरूम आपका कंबाइंड दोस्तों मैंने क्रिएट किया है। उसके जस्ट बगल में आपका ये देख पा रहे होंगे आप किचन का एरिया है, क्योंकि एरिया कम है तो छोटी छोटी चीज़ें ही क्रिएट हो पाएंगी। और सबसे पीछे आपका एक बेडरूम है, तो एक बेडरूम और किचन, लेटरिन, बाथरूम और स्टेयर्स, आपका पूरा सारी चीज़ें मिल जाती हैं एक छोटे से मकान में, जिसका साइज़ है तेरह बाई पच्चीस मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। अगर हम बात करें इसके फर्स्ट फ्लोर की, तो आप फर्स्ट फ्लोर पर जैसे आते हैं तो सेम टू सेम अंदर का जो डिज़ाइन है सेम है, वही बेडरूम, किचन, लेटरिन, बाथरूम। अगर आप इन्हें हटाना चाहते हैं तो आप इन्हें हटाते हैं तो यहाँ पर आपका ओपन स्पेस बना रहेगा। अगर हम फ्रंट की बात करें तो फ्रंट में आपको ये देख पा रहे होंगे रेलिंग तीन फीट की अप्रॉक्स मैंने निकाल दी, जो कि डोर से आप इधर आएंगे और चारों तरफ रेलिंग बना दी है, जो कि सिंपल सी रेलिंग है। हालांकि मैंने कुछ ज़्यादा चीज़ें यहाँ पर डिज़ाइन नहीं की है जिसमें आपको दिक्कत ना करनी पड़ी। और ये सिंपल रेलिंग है, आयरन या स्टील का आप बनवा सकते हैं, आपकी रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है। तो ये इसका <clears throat> फर्स्ट फ्लोर हुआ। और फर्स्ट फ्लोर पर ये दोस्तों डिजाइनिंग है, तो बीम टाइप का या पीओपी का आप देख सकते हैं। और चारों तरफ आप ये पूरा देख पा रहे होंगे ये डोर और ये विंडो, जिससे वेंटिलेशन की भी प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है। अब हम लास्ट फ्लोर की बात करते हैं तो लास्ट फ्लोर पर खासा कुछ डिज़ाइन नहीं किया है, सिर्फ ये चारों तरफ तीन फीट का बाउंड्री और फ्रंट में रेलिंग, वही सेम टू सेम। और ये आपका स्टेयर्स को ढकने के लिए पूरा एरिया मैंने कवर्ड कर दिया है, जिसमें बरसात में आपका कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और ये डोर दे दिया, यहाँ से आप अपनी छत पर आएंगे और ये विंडो है जो वेंटिलेशन का काम करेगी। तो ये तेरह बाई पच्चीस फीट का रिक्वायर्ड मॉडल था, हमारे सब्सक्राइबर थे उनके कहने पर डिज़ाइन किया। अगर आप भी कोई मॉडल डिज़ाइन करवाना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बताएं। साथ साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें। अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर किया करें, क्योंकि यहाँ पर आपको लेटेस्ट और अपडेट वीडियो लगातार मिलते हैं। जैसा कि मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, अगर आप हमारी पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं तो हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप हमें कॉन्टैक्ट कर लें। Thanks for watching.